गर्लफ्रेंड चोर नाम से एक वेब सीरीज आई थी, जिसमें Mayur More ने जिन्होंने एक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। फिर मैंने फोर थीव्स एक वेब सीरीज़ देखी थी, जहां पर Gagan Arora ने उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। और इन दोनों की वजह से मैंने ये वाली जो सीरीज़ है वो देखनी शुरू की थी। और मैं यही कहूँगा कि यार मैंने बहुत ज़्यादा उम्मीद लेके ये वेब सीरीज़ देखने बैठा था, और बट जितनी उम्मीद मैंने इस सीरीज़ से लगाई थी उस उम्मीद पर ये वेब सीरीज़ खरी नहीं उतरी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Basement Company के बारे में जो MX Player पर अवेलेबल है। टोटल इसके अंदर पाँच एपिसोड है और इन पांचों एपिसोडों को मिलाएं तो ये सीरीज़ जो है वो करीबन करीबन दो घंटे से भी कम, अप्रोक्सीमेट दो घंटे लगा लो, इतनी ही वेब, इतने टाइम की वेब सीरीज़ है। इसे डायरेक्ट किया है दिव्यांशु मल्होत्रा ने। इसके अंदर कास्ट है Gagan Arora, Apoorva Arora, Mayur More और बाकी अन्य कलाकार। एक नई कंपनी PunjaBeats, जिसमें तीन पर्सन Rahul, Raj, Simran, ये तीनों जो हैं अपनी पहली नई जॉब, पहली नई जॉब यहाँ पर शुरू करते हैं। और पंजाब बीट्स जो है वो अभी शुरुआती पड़ाव में है, तो वो अपने नए बिजनेस लाने के लिए अपने जो ऊपर का जो सेटअप जहाँ पर सारे एम्प्लॉय बैठते हैं, तो ऐसे होता है कि एक, अ, इनका फ्लोर होता है, सबसे पहले ऊपर का फ्लोर होता है यहाँ पे, फिर इनके नीचे बेसमेंट है। तो जो जहाँ पर एम्प्लॉय बैठते हैं तो ये एक नया सेटअप प्लान करते हैं जहाँ पर कुछ एक नए इक्विपमेंट लगाए जाते हैं और उन नए इक्विपमेंट लगाने के लिए कुछ जगह चाहिए होती है, तो इन तीनों को ये बेसमेंट में भेज देते हैं ताकि नए इक्विपमेंट इनके, इन तीनों की जगह पे लगा सकें और ये तीनों जो है वो बेसमेंट में आराम से अपना काम कर सकें। बेसमेंट में जाने के बाद ये तीनों स्ट्रगल करते हैं, वहाँ पर वापस अपनी जगह को पाना चाहते हैं और साथ ही साथ अपने सपनों को भी पूरा करने की वहाँ पे कोशिश कर रहे हैं। जो कंपनी के बाहर इनके जो सपने हैं, किसी को कुछ एमबीए करना है, किसी को कुछ केक की शॉप खोलनी है, तो ऐसे सपनों को पूरा करने के साथ वो कोशिश भी कर रहे हैं। तीनों में दोस्ती होती है, फिर टकराव होता है, फिर सुलह होती है, जो दोस्ती का सबसे इम्पोर्टेंट पड़ाव होता है। इस सीरीज का क्लियरली मतलब यही है कि ये सिर्फ और सिर्फ कॉमेडी के पर्पज से बनाई गई और इसका उद्देश्य यही है कि आप लोगों के फेस पर जो ये स्माइल ला सके। कुछ जगह पे ये कामयाब भी होती है, लेकिन काफ़ी जगह ये निराश भी करती है। कहानी में उतना दम नहीं लगा, परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक रही। खैर ये तो चीज़ें चलती रहती हैं, कभी कोई चीज़ ऊपर जाती है, कभी कोई चीज़ नीचे आती है। उम्मीद करता हूँ कि आने वाले टाइम में दोनों कलाकार Gagan Arora और Mayur More, ये दोनों आने वाले टाइम में फिर से एक साथ काम करते हुए देखें। दिल से ये चाहता हूँ यार मैं। और अगर आप लोग ये सीरीज़ देखने की सोच रहे हो तो मैं एक ही बात इसमें आपको बोलूँगा कि आप ज़्यादा कोई एक्सपेक्टेशन लेके सीरीज़ मत देखने बैठा, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा उम्मीदें अगर इस सीरीज़ से लगा ली तो आपको निराशा, बहुत ज़्यादा निराशा याद लगने वाली है। जैसे कि मुझे इस सीरीज़ को देखकर हुआ कि यार मैंने बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर लिया था, क्योंकि इसमें Gagan Arora की जिसकी मैंने परफॉर्मेंस देखी थी फोर थीव्स में, और Mayur More जिनकी परफॉर्मेंस देखी थी मैंने गर्लफ्रेंड चोर में, तो इन दोनों को देखकर ही जो ये इनकी एक थंबनेल लगा हुआ था, तो इन दोनों को देखकर ही तो मैं ये, ये सीरीज़ जो है वो देखनी शुरू की थी। बट सच में मुझे कहानी में या फिर इसमें इतनी कॉमेडी के पर्पज़ पे ये मुझे बिल्कुल भी मतलब सेटिस्फाई नहीं कर पाई। बट एक बात मुझे इसमें अच्छी लगी कि इस सीरीज़ को जानबूझकर कोई लंबा नहीं खींचा गया, कोई तीन चार घंटों की कोई सीरीज़ नहीं बनाया गया, इवन इसको दो घंटे से भी कम में टाइम में रखा गया है। जिसका मेन मोटिव तो यही है कि जो कॉमेडी के पर्पस पे आप लोगों के फेस पर स्माइल ला सके, आपको हंसा सके, बट ये उतनी आप लोगों को हंसाने में कामयाब नहीं हो पाती। खैर मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा three out of ten star. अगर किसी ने ये सीरीज़ देख ली है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये सीरीज़ कैसी लगी, और अगर नहीं देखी है तो देखो यार रेटिंग तो मैंने दे दी है three out of ten star. फिर से कह रहा हूँ कि अगर आप लोग इसको देखने की सोच रहे हो तो कुछ ज़्यादा उम्मीदें मत लगा लेना कि इसमें बहुत ज़्यादा आपको कॉमेडी मिलेगी या फिर इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी स्टोरी मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।